यवतमाल जिले के आर्नी शहर में इन दिनों हजरत बाबा कम्बलपोश के चौरानवे सालाना उर्स शरीफ का आगाज हो चुका है। इस मौके पर उर्स कमेटी की ओर से शाही संदल, फातेह खानी, महफिल कव्वाली, भव्य खंजेरी भजन स्पर्धा, महाप्रसाद और समाज प्रबोधन पर विभिन्न कार्यक्रमों सहित 5 फरवरी से 10 फरवरी तक भव्य निःशुल्क स्वास्थ्य जांच शिविर का भी आयोजन किया गया है।
हर साल की तरह इस साल भी यवतमाल जिले के आर्नी शहर में हजरत बाबा कम्बलपोश रहमतुल्लाह अलैह का चौरानवा सालाना उर्स बड़े ही हर्षोल्लास के साथ मनाया जा रहा है। पाँच फरवरी को शाही संदल के साथ इस उर्स शरीफ का आगाज हुआ। आगामी 10 फरवरी तक उर्स कमेटी की ओर से यहाँ कई तरह के धार्मिक, सामाजिक तथा महफिल कव्वाली, भव्य खंजेरी भजन स्पर्धा आदि मनोरंजन तथा प्रबोधन पर कार्यक्रमों का आयोजन किया गया है। इसके साथ ही यहाँ रोजाना भव्य स्वास्थ्य जांच शिविर और लंगर आदि उपक्रम भी जारी है। इस उर्स शरीफ के मौके पर लगा मेला न सिर्फ आकर्षण का केंद्र साबित हो रहा है, बल्कि इस मेले में आसाम, मध्य प्रदेश, वेस्ट बंगाल, गुजरात, आंध्र प्रदेश, उत्तर प्रदेश आदि सहित विभिन्न राज्यों से आए व्यापारियों को भी अच्छा खासा रोजगार उपलब्ध हो रहा है। इस मेले में कई तरह के आसमानी झूले, दुकानें और खान पान सामग्री के केंद्र मेले में आने वालों को आकर्षित कर रहे हैं। दरगाह ट्रस्ट की ओर से यहां आने वाले जायरीनों के लिए आगामी 10 फरवरी तक स्वास्थ्य जांच शिविर का आयोजन किया गया है, जिसे लाभार्थियों का उम्दा प्रतिसाद मिल रहा है। वहीं यहां प्रतिदिन आयोजित लंगर यानी महाप्रसाद कार्यक्रम के आयोजन से रोजाना सात हजार जरूरतमंद लोग स्वादिष्ट भोजन से लाभान्वित हो रहे हैं। मेले में बड़ी संख्या में आने वाले भाविकों की भीड़ के मद्देनजर दरगाह ट्रस्ट ने अपने उत्कृष्ट प्रबंधन और टीम वर्क से उर्स के उम्दा आयोजन को साकार किया है। इस मेले में बड़ी तादाद में अपने परिवार के साथ शरीक हो रहे लोगों के वाहनों के लिए पार्किंग तथा पीने के पानी से लेकर प्रसाधन गृह की बेहतरीन व्यवस्था की गई है। एक तरह से आर्नी के इस बेहद प्रसिद्ध उर्स शरीफ का नज़ारा देखते ही बन रहा है, जिसमें शामिल होकर दूर दराज के यात्री तथा स्थानीय नागरिक हजरत बाबा कम्बलपोश रहमतुल्लाह अलैह के फैज़ आप से सराबोर हो रहे हैं। INBCN news के लिए आर्नी से जुबैर खान की रिपोर्ट।